परणी बैजनात चा बैजनात आला मी नमन करतो हर हर महादेश मैं संत भगवान बाबा संत नारायन महाराज को नमन करता हूँ योगेश्वर देवी को प्रणाम करता हूँ बीड का हमारे स्वर्गिय गोपिनात मुंडेजी से दिल का रिष्टा रहा है वो हमेशा मुझसे बीड और मरखवार के विकास के लिए चर्चा करते थे मैं उन्हें बहुत भावपुर्वग याद कर रहा हूँ और साथियों मेरा एक दुर्भाग्य रहा कि 2014 में आपने जब मुझे देश की सेवा करने का दाईत्व दिया तब मैं देश भर मैं से गोपिनात जी जैसे साथियों को चून चून करके दिल्ली ले गया था ताकि हम मिल करके देश की सेवा करे गोपिनात जी के पास मुझसे भी ज़्यादा अनुभव था लेकिन मेरा इस दूर्भा के रहा कि आने के कुछी समय में मुझे मेरे इस साथी को मुझे गवाना पड़ा और इन कारकाल में मुझे मेरे बहुत साथी खोने पड़े गोपिनाज जी, अरुन जेटली, सुष्मा स्वराज, मनोहर परिकर यानि ये आप कलपना कर सकते हैं के मेरे जैसे व्यक्ति को हो, जब मेरे हाथ कट जाए, तो मेरी मुसिबत कितनी बढ़ गई होगी और इसलिए, इन सब साथियों के मुझे बहुत याद आना, और यहाँ जब आया हूँ, तो स्वाभाविकृप से, गोपिनाज जी की याद आना, और जो मैं कमी महसूस करता हूँ, वो मुझे फील होता है साथियों, आज तीसरे फेज का मतदान खत्म होने पर है, और साथ ही, इंडी अगाडी की उम्मिदे भी खत्म हो गई है पहले चरण में, इंडी अगाडी पस्त हुआ, दूसरे में ध्वस्त हुआ, और आज तीसरे चरण में, इंडी अगाडी का कहीं कोई छोटा मोटा दिया अगर जल रहा था, वो भी बुझ गया है साथियों, मोदी, विख्सीत भारत के मिशन पर निकला हुआ है इस संकल्प के लिए, आज मैं, आप से कुछ मांगने के लिए आया मुझे आपके आशिरवाद चाहिए और मेरी विरासत, आप ही है आपके आने वाली पीडियां, वो ही मेरी विरासत है मैं आपके भविश्य को बहतर बनाने के लिए निकला हूँ मैं आपके बच्चों के भविश्य को बहतर बनाने के लिए दिन रात महनत कर रहा हूँ आप ही मेरा परिवार है मेरा भारत मेरा परिवार लेकिन साथियों आप जानते हैं कि इंडी अगाड़ी कीस एजन्डे के साथ चुनाव में है इनका एक ही एजन्डा है ये सरकार में आएंगे तो मिशन कैंसल चलाएंगे इन्होंने कहा इंडी वाले जब सरकार में आए तो वो आर्टिकल 370 जो मोदी ने हटाया है उसको ही हटा करके फिर बिठा देंगे इंडी वाले सरकार में आए तो मोदी जो C.A.A. लाया है उसको कैंसल करेंगे इंडी वाले सरकार में आए तो मोदी जो 3 तलाग के खिलाब कानू लाये है उसको कैंसल करेंगे ये लोग मोदी जो किसान सम्मान नीजी का पैसा किसानों को भेचता है उसको कैंसल कर देंगे मोदी जो मुप्त राशन की योजना लेकर के गरीब को मुप्त राशन दे रहा है उसको कैंसल कर देंगे हम देश के पच्पन करोड गरीबों को पांच लाख रुप्य तक का मुप्त इलाज दे रहे हैं कॉंग्रेस एंडिये की योजना भी कैंसल कर देगी और इतना ही नहीं कॉंग्रेस वाले इंडिये अगाडी वाले राम मंदिर को भी कैंसल कर देंगे आप चोंकिये नहीं एक पुराने कॉंग्रेसी नेता ने जो बीस पचीस साल कॉंग्रेस में रहे जिनोंने कुछ समय पहले ही कॉंग्रेस छोड़ी है उन्होंने एक सन्व सनी खेज खुलासा किया है उन्होंने बताया है कि जब कॉर्ड से राम मंदिर के पक्षमे फैसला आया था तो सहजादे ने खास लोगों की एक मिटिंग बुलाई थी सहजादे ने कहा था कि कॉंग्रेस सरकार आएगी तो राम मंदिर पर सुप्रिम कोड का फैसला पलट देंगे इनके पिताजी ने तुष्टी करन के लिए तीन तलाग के मामले में साबानो केस में सुप्रिम कोड का जो जज्जमेंट आया था उसके निर्णे को पलट दिया था कहते हैं वैसे ही अब राम मंदिर के फैसले को भी पलट देंगे साथियों आज ही इंडी गर्वंदन के एक और नेता ने कहा है कि राम मंदिर तो बिकार है बताईए यही नेता पहले भगवान राम की पूजा को पाखंड बता चुके हैं किसी और धर्म के लिए यह ऐसी भाषा सपने में भी बोलने की हिम्मत नहीं दिखा सकते हैं लेकिन तुष्टी करण के लिए वोट बैंक के लिए यह लोग बार बार प्रभुसी राम का राम भक्तों का लगातार अपमान कर रहे हैं क्या ऐसे लोगों का इंडी गड़ बंदन आप मुझे जवाब देना क्या ऐसे लोगों का इंडी गड़ बंदन महराष्ट के गवरव को बढ़ा पाएगा ज़रा पूरी ताकत से बोलिया बढ़ा पाएगा बढ़ा पाएगा साथियों कॉंग्रेस अब खुल कर वोट बैंक और तुष्टी करण का खेल खेल रही है आपने सुना होगा इंडी अगाडी के लोग वोट जिहाद की अपील कर रहे हैं महाराश्टर कॉंग्रेस के लोग 26 ग्यारा के मुंबई हमले के आतंकियों को क्लीन चीट दे रहे हैं सिंदे जी ने अभी उपनी भाषनमेस का उलेख भी किया कशाब समेत जो दस आतंगवादी पाकिस्तान से आये थे ऐसा लगता है कॉंग्रेस उनसे कोई रिस्तेदारी निभा रही है देश पूछना चाहता है कॉंग्रेस के लोगों और आतंगवादियों का ये रिस्ता क्या कहलाता है देश भूला नहीं है वो दिन जब कॉंग्रेस के समय में आतंकियों का स्वागत प्रधान मंत्री आवास में होता था और देश ने वो दिन भी देखा था जब बिल्ली में बाटला हाउस में मारे गए आतंकियों के लिए कॉंग्रेस की सबसे बड़ी नेता आंसू बहा रही थी आतंकवादियों के मरने पर इंडी अगाडी वालों वही दीन देश में बापस लाना चाहते हो याद रखो मोदी चट्टान बनकर तुमारे सामने खड़ा है साथियों सहजादे तुस्ती करण की सनक में एक और खतरनाक चाल चल रहे है आप भी जानते हैं बाबा सहाब आमबेड करने बलीतों पीचणों को आदिवाचियों को आरक्षन का अधिकार दिया था बाबा सहाब ने इस बात का भी पूर्जोस विरोध किया था कि भारत में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं दिया जा सकता इस बात पर बाबा सहाब अडे हुए थे पूरी संबिदान सभाने आज से 75 साल पहले लंबी चर्चा करके ताई किया था कि धर्म के आधार पर इस देश में आरक्षन नहीं दिया जा सकता लेकिन कॉंग्रेस पार्टी दलीतों आधिवासियों पीछणों का आरक्षन चीन कर उसे धर्म के नाम पर देना चाहती है आपको मैं एक उधान बताता हूँ ये कलपना नहीं है ये हो चुका है और आप चौक जाएंगे आपके सामने कितनी बड़ी मुसीबत दरवाजे पर दस्तक दे रही है मैं उधान के साथ आज मेरे बीड के भाई बेहनों को समझारा चाहता हूँ मैं मेरे देश के लोगों को समझारा चाहता हूँ करना टका में कॉंग्रेस की सरकार है वहाँ पर OBC को 27% आरक्षन मिला हुआ है इन्होंने क्या किया रातो रात एक फत्वा निकाला सरकार ने रातो रात उन्होंने एक ओडर निकाला ठपे मार दिये सिगने चर कर दिया और ओडर क्या निकाला करनाटका में जितने भी मुसल्मान है सबको रातो रात उन्होंने OBC बना दिया गोजित कर दिया आज से ये OBC है परणाम क्या हुआ जो OBC समाज के लोगों को 27% आरक्षन मिला था बाबा साम अमबेड करने दिया था संभिधान ने दिया था भारत की संसद ने दिया था रातो रात मुसल्मानों को OBC बना कर उसमें डाल दिया तो जो OBC के पास था उसमें डाका डाल दिया रातो रात चोरी करके लूट लिया और जो पहले इसका लाब लेते थे उसका बहुत बड़ा हिस्सा मुसल्मानों के खाते में चला गया अब मुझे बताईए क्या इस प्रकार का खेल आपको मंजूर है पिछले दरवाजे से OBC का आरक्षान लूट लिया जाए यह आपको मंजूर है ज़र आप पूरी ताकत से बताओ तो पता चलेगा कि मंजूर है कि नहीं है आपको मंजूर है जब आप अब यही काम यह देश में हर राज्य में करना चाहते है साथियों आज सुबह ही इंडी गड़बंदन के एक और नेता ने इनकी साजिस को खुद ही स्विकार कर लिया है और उनके जूट को बेनकाब कर दिया है और यह नेता वही है जिने चारा गोटाले में अदालत ने सजा दी है जानते हैं न नाम तो कौन है चलिए बीड़वाले भी जानते है इंडी गड़बंदन के इस नेता ने आखिर कर स्विकार कर लिया है कि यह लोग मुसल्मानों को पूरा का पूरा आरक्षन देना चाहते हैं यानि अभी जो S.C.S.T.O.V.C. को आरक्षन मिलता है वो बंद करके यह लोग पूरा का पूरा आरक्षन मुसल्मानों को देना चाहते है आज सुबह उनने कहा है यह इस देश के हर दलीक पिछडे आदिवासी के लिए खत्रे की गंटी है इसलिए आपको इंडी गड़बंदन के इरादों से सावधान रहना है भाईयो बहनो यह मोधी है आप भी इसको अब बलीभाती जानते हैं मैं आपको गारंटी देता हूँ जब तक मोधी जिन्दा है जब तक मोधी जिन्दा है दुनिया की कोई ताकत बलीतों का आदिवासीों का पीछडों का उबिसी का आरक्षन नहीं ले सकती है यह मोधी की ताकत है भाई यो बहनों आज कोई भी राष्टवादी ताकत कॉंग्रेस के साथ नहीं बची है असली राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी बीजेपी के साथ है बाड़ा साथ ठाक रेकी असली राष्टवादी शिवसेना बीजेपी के साथ है और कॉंग्रेस के जाथ कौन है नकली शिवसेना नकली राष्टवादी कॉंग्रेस और यह कर क्या रहे है यह नकली बादे कर रहे है नकली विडियो बना रहे है साथियों कॉंग्रेस की आदत है नकाम करो न काम करने दो आपको याद होगा मैंने गुजरात और महाराश्चा के बीच बुलेट ट्रेन का काम शुरू किया कॉंग्रेस ने पहले उसका मजाक उड़ाया फिर उसका विरोध किया और जब तक महाराश्चा अगाड़ी की सरकार रही इनोंने काम बढ़ने ही नहीं दिया अब यह अगर सरकार में आएंगे तो बुलेट ट्रेन का काम ठप कर देंगे एक और बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में बुलेट ट्रेन के विस्तार की बात कर रही है दूसरी और कॉंग्रेस और इंडिये गाड़ी बुलेट ट्रेन का विरोध कर रहे है आप मुझे बताइए 21 सदी के भारत को कौन सी सरकार चाहिए क्या आप देश को इन विकास विरोधी लोगों के हाथ में हम देश सकते हैं क्या साथियों कॉंग्रेस जहां भी आई है उसने सपनों को कुचला है महराष्टर और मराठवाड़ा खुद इसके भुक्तब होगी है इंडिय अगाड़ी ने कभी यहां सूखे की समच्या की और ध्यान नहीं दिया इनोंने बस फीते काटे और प्रस्टाचार किया साथ वर्सों से मराठवाड़ा जल ग्रीड परियोजना ठब पड़ी थी आज एकनाचिंदेजी, देवेंदर पड़नवेश और अजित पवार मिलकर सींचाई परियोजना को मीशन मोर्ड में आगे बढ़ा रहे हैं साथियों हमने पी-ए-म कुरुशी सींचाई योजना के तहट महराष्ट के 27 प्रोजेक को चुना है इन में से 10 प्रोजेक पूरे भी हो चुके हैं बाकी प्रोजेक भी जल्द पूरे कर लिये जाएंगे जब देवेंदर पड़नवेश जी की सरकार ने महराष्ट के लिए बली राजा जल संजीविनी स्किम बनाई थी लेकिन इंडिये गाडी सरकार ने उसे भी रोक दिया था लेकिन अब इस किम को गती मिली है एंडिये को आपका आशिरवाद ये सुनिश्चित करेगा कि ये मराठवाड़ पानी के संकट से मुक्त हो साथियो मोदी किसी बड़े साही परिवार से नहीं है वो गरीवी से निकल कर आपके आशिरवाद से यहाँ पहुचा है मुझे पता है किसान एक फसल के लिए कितनी महनत करता है उसकी फसल अगर खराब हो जाती थी तो उस पर क्या बितती थी इसलिए मोदी ने फसल बिमा की गारंटी दी आज हर वर्ष बीड के किसानों को बिमा के पांसो से साथ सो करोड रुपिये मिलते हैं महायूती सरकार ने भी एक रुपिये में फसल बिमा की किस्किम शुरू की है महाराच्ट सरकार किसान सम्मान नीदी में भी चेह हजार रुपिये जोड कर दे रही है साथियों मराच्वाड़ा के विकास एंडी एकी जिम्मेदारी है आज भारत माला परियोजना के तहत सूरत अकल कोट रोड हो तीन हजार करोड रुपिये की लागत से बन रहा छत्रफती संबाजी नगर से एड़सी तक नेशनल हाइवे हो एमजनगर बीड परली रेल लाइन का निर्माड हो कॉंग्रेस ने जीस मराच्वाड़ा की उपेक्षा की थी आज वो विकास के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है साथियों 13 मैं को महराश्टर और देश के विकास की गारंटी का महापर्व है आपका हर वोट मोदी के विक्षिद भारत के वीजन को मजबूती देगा भारतिये जनता पार्टी और एंडिये ने गोपिनाजी के सपनों को पूरा करने की जिम्मेदारी बेटी पंकजा को दी है मेरा अनुरोध है तेरा मै को बेटी पंकजा मुंडे को भारी मतों से विजयी बनाएं बनाएंगे इसके लिए काम करेंगे जादा से जादा मतदान कराएंगे मतदान के पुराने सारे रकॉर्ड तोड़ेंगे कितनी ही गर्भी क्यों नहो मतदान जादा होगा अब पार्लामेंट तो जीतना है लेकिन मेरा एक और काम है करोगे मुझे पोलिंग बूद जीतना है ये पार्लामेंट सीट में जीतने पोलिंग बूद है वो सारे पोलिंग बूद जीत सकते हैं क्या आप पोलिंग बूद जीत करके दिखाएंगे क्या सारे के सारे पोलिंग पूस में भाजपा का NBA का जंड़ा जुकना नहीं चाहिए करेंगे अच्छा मेरा एक काम करेंगे ये ये जो मेरा काम है ना ये चुनावु वाला काम नहीं है नहीं वो पंकजा वाला काम है न वो बाजपा वाला काम है ये मेरा पर्सनल काम है करोगे ठंडे पड़ गए यार जड़ा हाथ उपर करके ताकत से बसाओ ना करेंगे पक्का करेंगे तो ये काम मेरा जुरू करना जादा से जादा गरों में जाकर के परिवार के सब को मिलना और मिलकर के कहना कि अपने मोदी आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे गर गर पहुचा दोगे हर माता बहन को पहुचा दोगे हर बुजूर को पहुचा दोगे जब आप उनको मेरा प्रणाम पहुचा ओगे ना वो जुरूर मुझे आशिरवाद देंगे और जब वो मुझे आशिरवाद देते हैं तो मेरी उर्जा अनेक गुना बढ़ जाती है और आपके लिए खपने का मेरा संकल्प मजबूत हो जाता है मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद